ग्रीटिंग्स एवरीवन। दोस्तों, इस वीडियो में हम कैश बुक का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे और वो टॉपिक है, देखिए दोस्तों, जब भी हमें किसी से चेक मिलता है, किसी कस्टमर से, तो हो सकता है उस टाइम हमने उसको कुछ डिस्काउंट भी अलाउ किया हो और वो चेक हम बैंक में डिपॉजिट कर देते हैं और बाद में मान लो वो चेक डिसऑनर हो जाए, तो हम डिसऑनर्ड चेक के टाइम या जब चेक मिला है तब Discount Allowed का ट्रीटमेंट क्या करेंगे, यह हमारा टॉपिक है। केस कौन सा है? Two column cash book maintain कर रहे हैं। कैश बुक में टू कॉलम्स हैं, एक बैंक कॉलम और दूसरा आपका कैश कॉलम, यानी थ्री कॉलम कैश बुक नहीं है, टू कॉलम कैश बुक है और उसमें डिस्काउंट का कॉलम नहीं है। तो इस केस में हम जब चेक मिला तब और जब चेक डिसऑनर हुआ तब Discount Allowed का ट्रीटमेंट क्या करेंगे, इसके लिए दोस्तों देखिए, आप लोग भी वीडियो को पॉज करके कैश बुक ड्रॉ कर सकते हो, यानी इस क्वेश्चन को साथ-साथ करेंगे हम डिस्कस। हमने एक ट्रांजैक्शन ली है two column cash book draw करके। फर्स्ट ट्रांजैक्शन देखिए क्या है, received a cheque of rupees 21,000 from Virat and discount allowed rupees 500। Customer का नाम है विराट। विराट से हमें 21,000 का चेक मिला और 500 Discount Allowed था, और एज्यूम कर लीजिए कि ये चेक हमने इमीडिएटली बैंक में डिपॉजिट कर दिया। अब दोस्तों अगर हम कैश बुक मेंटेन ना करते तो इसकी जर्नल एंट्री क्या होती, देखिए journal entry, simple journal entry देखिएगा। हमारी जर्नल एंट्री होती है bank account debit 21,000, discount allowed account debit 500, bank balance increase हो गया, Discount Allowed क्योंकि हमारा लॉस है एक तरह से वो डेबिट कर दिया, टू जिससे हमें चेक मिला टू विराट 21,500। देखिए दोस्तों ये तब है जब हम कैश बुक मेंटेन नहीं कर रहे हैं, या एक समझने के लिए हमारी जर्नल एंट्री ये होती है। अब याद रखिए कैश बुक एक सब्सिडियरी बुक है और जो ट्रांजैक्शन कैश बुक में रिकॉर्ड होती हैं वो उनकी जर्नल एंट्री नहीं होती, क्योंकि कैश बुक अपने आप में एक जर्नलाइज्ड लेजर है, जर्नल भी है और लेजर भी है। तो इस केस में क्या करेंगे, देखिए जो हमें चेक मिला, चेक हमें इमीडिएटली बैंक में डिपॉजिट कर दिया, तो यहां लिखेंगे देखिए पर्सन का नेम टू विराट चेक क्योंकि बैंक में डिपॉजिट कर दिया तो हमारा बैंक कॉलम इंक्रीज हो जाएगा 21,000 से। देखिए दोस्तों, अब बैंक कॉलम जब 21,000 से इंक्रीज हो गया तो हम डिस्काउंट कहां शो करें, क्योंकि ये तो अकाउंट्स है, इसमें एंट्री तो होगी। जिस चीज की एंट्री, जिस पार्ट की एंट्री, ट्रांजैक्शन के जिस पार्ट की एंट्री कैश बुक में हो चुकी है वो जर्नल प्रॉपर में नहीं होगी, लेकिन डिस्काउंट तो आया ही नहीं, तो हमें डिस्काउंट की एंट्री करनी पड़ेगी। कैसे करनी पड़ेगी समझिए। मैंने जो ये एंट्री लिखी है इसी को जर्नल में कन्वर्ट करेंगे। देखो दोस्तों, बैंक वाला पार्ट तो आ गया, यानी जो बैंक अकाउंट डेबिट था वो तो कैश बुक के डेबिट में आ गया। Discount Allowed अकाउंट डेबिट होगा 500 रुपीज, यानी Discount Allowed अकाउंट डेबिट मैं इसे दोबारा लिख देता हूं ताकि प्रॉपर एंट्री आपको समझ में आए। यानी फर्स्ट ट्रांजैक्शन का एक पार्ट हमारा आ चुका है कैश बुक में, और जो डिस्काउंट वाला पार्ट था उसकी जर्नल एंट्री होगी जर्नल प्रॉपर में। पूरी जर्नल एंट्री होती तो विराट क्रेडिट होता 21,500 से, लेकिन विराट क्रेडिट हो चुका 21,000 से कैश बुक में, और जो 500 रुपीज बचे हैं उसकी जर्नल प्रॉपर में एंट्री होगी, और यहां लिखेंगे टू विराट, देखिए 500 रुपीज। यानी जब हम two column cash book maintain करते हैं और उस टू कॉलम कैश बुक में डिस्काउंट का कॉलम नहीं है, उस केस में हम Discount Allowed को कहां दिखाएंगे दोस्तों? जर्नल प्रॉपर में दिखाएंगे। यानी जो चेक मिला बैंक में डिपॉजिट कर दिया, चेक का अमाउंट तो आ गया हमारा कैश बुक के डेबिट साइड, ये रिसीट साइड है, बैंक कॉलम में 21,000, और जो डिस्काउंट है उसकी जर्नल एंट्री होगी जर्नल प्रॉपर में, Discount Allowed अकाउंट डेबिट 500 टू विराट 500। समझ लीजिए दोस्तों ये। अब ये चेक हमने बैंक में डिपॉजिट किया, उसके बाद देखिए चेक क्लियरिंग में लगता है, यानी हमारे हिसाब से तो हमारा बैंक अकाउंट प्लस हो गया, लेकिन बैंक वास्तव में प्लस तब होता है जब जिस कस्टमर से हमें चेक मिला हो उसके अकाउंट से पैसा हमारे अकाउंट में वाकई क्रेडिट हो जाए, ट्रांसफर हो जाए। लेकिन इन बिटवीन हुआ क्या, चेक बाउंस हो गया, चेक डिसऑनर हो गया। और आप दो, जानते हैं दोस्तों, ये देखिए second transaction, the above cheque got dishonoured. जो चेक हमें विराट से मिला था 21,000 का, जिसे हमने कैश बुक के डेबिट साइड में दिखा दिया था और डिस्काउंट पार्ट की एंट्री जर्नल प्रॉपर में दिखा दी थी। दो तीन चार दिन बाद बैंक से पता चला कि वो चेक डिसऑनर हो चुका, और जब चेक डिसऑनर हो चुका होता है तो उसे हम कैंसिल करते हैं। और कैंसिल करने के लिए देखिए, जब चेक डिपॉजिट किया तो हमने मान लिया हमारा बैंक बैलेंस प्लस हो गया, लेकिन बैंक से पता चला कि बैंक बैलेंस तो हमारा प्लस हुआ ही नहीं, क्योंकि वो चेक डिसऑनर हो गया। तो यहाँ कैंसिल करने के लिए क्रेडिट साइड में लिखेंगे दोस्तों बाय विराट, बैंक के क्रेडिट में लिख दिया, यानी ये पैसा हमारे अकाउंट में डिपॉजिट नहीं हुआ, क्रेडिट में आ गया। 500 का क्या करें? अब समझिए दोस्तों, विराट से हमें टोटल लेने थे, समझ लीजिए विराट से जो टोटल पैसा लेना था हमें वो 21,500 था। चेक बाउंस हुआ 21,000 का, लेकिन डिस्काउंट तो तभी वैलिड है ना, तभी माना जाएगा जब चेक का पैसा हमारे अकाउंट में आ जाता। चेक का पैसा हमारे अकाउंट में नहीं आया तो इस केस में हमें इस डिस्काउंट को भी कैंसिल करना पड़ेगा। यानी सेकंड एंट्री होगी हमारी, जब चेक डिसऑनर हुआ, इसको कैंसिल करने के लिए क्या करेंगे, रिवर्सल कर देंगे, रिवर्स एंट्री हो जाएगी। Virat debit 500 to discount allowed account. देखिए दोस्तों, इसको समझना बहुत जरूरी है, तभी आपको अकाउंट्स भी अच्छे से समझ में आएगा। दोनों एंट्रीज को मैं दोबारा बता रहा हूं आपको। जब चेक मिला, बैंक बैलेंस इंक्रीज हो गया 21,000 से, और डिस्काउंट जो हमारा एक एक्सपेंस या लॉस जैसे भी आप समझना चाहें, इसकी हमने जनरल एंट्री कर दी। लेकिन कुछ दिन बाद क्योंकि चेक बाउंस हो गया तो उस चेक को कैंसिल करने के लिए हमने बैंक के क्रेडिट साइड में लिख दिया। जब चेक हमारा बाउंस हो गया तो उस चेक पे जो हमने डिस्काउंट अलाउ किया था वो भी कैंसिल होगा। उसको कैंसिल करने के लिए हम इस एंट्री को रिवर्स कर देंगे, Virat debit to discount allowed account. तो ये केस था दोस्तों कैश बुक का बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में भी सिर्फ कैश बुक नहीं, कई बार एग्जामिनर इस तरह की प्रॉब्लम डाल देता है कि प्रिपेयर कैश बुक या record these transaction in cash book and journal proper. उस केस में आपको डिस्काउंट की एंट्री करनी होगी, क्रेडिट ट्रांजैक्शंस की एंट्री करनी होगी, एंडोर्समेंट चेक की एंट्री करनी होगी। याद रखिए कहां, जर्नल प्रॉपर में होगा वो सब। तो उम्मीद है दोस्तों कैश बुक से रिलेटेड आपकी नॉलेज और एनहांस हुई होगी, नॉलेज बढ़ी हुई होगी। ये इस तरह के वीडियो जो बिजनेस स्टडीज, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के हैं मेरे चैनल पर सिर्फ आपके लिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay connected and improve your knowledge.